Good morning student, welcome to fun and learn home learning. Students, आज हम स्टैंडर्ड फोर्थ की यूनिट फर्स्ट की स्टोरी नेहा's अलार्म क्लॉक वो पढ़ेंगे। So students, let us start story Neha's alarm clock. इसमें नेहा के नेहा की अलार्म क्लॉक की बात हो रही है। तो नैरेटर, नैरेटर का मतलब है जो कहानी सुना रहा है वो। इसमें नैरेटर कहानी में ये बताना चाहता है कि नेहा अपनी जो अलार्म क्लॉक है उससे उसको क्या-क्या परेशानी होती है, कैसे वो खुश होती है और कैसे उसको वो अलार्म क्लॉक उसको परेशान कर रहा है। सो, हम स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। Narrator, ring ring ring, off goes the alarm clock at 6 in the morning. Neha makes a face and covering her ears with a pillow snuggles under the warm blanket. But the knows she has to get up, she muttered to herself. तो नेहा का जो अलार्म है वो रिंग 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 करके सुबह के छः बजे वो बजता है और नेहा को वो अपना चेहरा वो पिलो के ऊपर वो ढक देती है क्योंकि उसको उठना पसंद नहीं है और वो अपने चेहरे को पूरे ब्लैंकेट के अंदर वो ढक देती है और उसको वो जानती है कि उसको जल्दी उठना है लेकिन उसको उठना पसंद नहीं है। Neha, this alarm clock always ring at six and pulls me out of the bed. It's so unfair. Oh, now I would love to sleep a little longer in the morning. I wish this clock would forget its job sometimes. कि नेहा बोलती है कि ये अलार्म क्लॉक है वो हर सुबह छः बजे बजता है और मुझे वो बेड में से उठा देता है। ये बहुत ही गलत बात है। अब मुझे तो देर तक सोना है और मॉर्निंग क्यों इतनी जल्दी जल्दी हो जाती है और मुझे अपने काम पे भी जाना पड़ता है, वो उसको पसंद नहीं होता है। नैरेटर से something falls, Neha smile. Neha, oh my clock has fallen, how happy I am, tomorrow I can get up late. तो नेहा को कुछ गिरने की आवाज़ आई तो उस वो वो स्माइल किया उसने, वो हंसने लगी कि शायद मेरी घड़ी गिर गई होगी, तो वो खुश हो गई कि अब मुझे कल जल्दी उठना नहीं पड़ेगा। नैरेटर से next morning there is no alarm, so Neha sleeps and sleeps. The small chirpy birds which come to the window sill every morning find Neha still sleeping. तो नैरेटर वो ऐसे वो कहता है कि वो नेहा ऐसा सोचती है कि मेरी घड़ी गिर गई है, तो वो दूसरे दिन वो उसकी घड़ी बजी नहीं, उसका अलार्म नहीं बजा, तो नेहा देरी तक सोते रही। लेकिन उस, उसकी रूम में छोटे छोटे बर्ड्स आके उसके होठों पे आके उसको उठाने लगे, उसको परेशान करने लगे। Birds say wake up dear, wake up fast. तो बर्ड्स क्या बोलते हैं कि जल्दी जल्दी उठो, फास्ट उठो। Narrator say Neha gets up with a start. तो वो नैरेटर ऐसा वो उसके बारे में बोलता है कि जल्दी जल्दी उठो, ऐसा नेहा को लगता है। Neha, oh no, if it's not the alarm clock, it's that's birds, why don't they leave me alone. Neha वो ऐसा कहती है कि ये तो अलार्म क्लॉक नहीं है, ये तो बर्ड्स है छोटे छोटे, वो क्यों मुझे अकेले छोड़ नहीं देते। अलोन मतलब अकेला। Narrator say even this wish of Neha's comes true. The next morning there is not only no alarm clock, there are no birds either, but there is someone else who does not want her to miss the school bus. Can you guess who it is? The big bright sun. He fills Neha's room with a warm smile. तो नैरेटर कहता है कि नेहा की घड़ी तो बिगड़ गई थी, तो दूसरे दिन अलार्म क्लॉक तो नहीं बजा और बर्ड्स भी नहीं आए, लेकिन आपको पता है कि उसने क्या मिस कर दिया? क्या आप गेस करोगे कि उस नेहा को किसने उठाने की कोशिश की? द बिग ब्राइट सन, मतलब बड़ा सा सन, वो उसके नेहा के जो भी सूरज की जो किरणें होती है वो नेहा के रूम में आई एकदम उसकी रेस के साथ, वाम मतलब वो गर्मियों के साथ उसकी रूम में आई और वो नेहा को उठाने लगी। Neha, oh my eyes, now it's the sun waking up, why can't he let me be. तो नेहा बोली वो मेरी आईज पे वो सूरज की किरणें उसकी आईज पे आती है, तो वो ऐसा बोलते कि वो ये भी क्यों मुझे देरी तक सोने नहीं देती है। Narrator say even this wish of Neha's come true. Next morning the sun is behind the clouds, so Neha snore till the hears her mother voice. दूसरे दिन जब सन की जो रेस थी वो नेहा के रूम में नहीं आई, क्योंकि वो सूरज कहाँ था, क्लाउड्स के पीछे छुपा हुआ था। लेकिन नेहा को लगा कि उसकी मम्मी ने उसको आवाज़ दी, wake up sleepy head, you will miss the bus, के जल्दी उठो, आप अपनी बस मिस कर जाओगी। Oh no, why does mother have no wake up me, के क्यों मम्मी मुझे उठा रही है। Narrator say there is no escape now. Neha gets up and gets ready. Can you imagine what's happened the next day? Neha Wake up with a start. Her watch say it is six o'clock. She calls out to her mother. तो आप नैरेटर वो बोल रहा है कि आपको पता है दूसरे दिन क्या हुआ था कि नेहा रेडी नहीं हुई थी, लेकिन आप इमेजिन करो कि क्या हुआ होगा। तो दूसरे दिन उसकी मम्मी ने उसको उठाया कि आप उठ जाओ। नेहा से माँ who wake me up today. तो नेहा बोली आज क्यों मुझे आप उठा रहे हो? तो उसकी मम्मी ने स्माइल करते हुए कहा। मदर बोली who else, you of course, but I was sleeping, how could I? Now tell me why do you eat your lunch every day at one in the afternoon? Neha, I feel hungry. तो mother, why do you sleep at night every night every night? तो वो नेहा दूसरे दिन जल्दी उठ गई और उन्होंने बोला कि मम्मी मेरा लंच रेडी है। Neha, because I feel sleepy, लेकिन नेहा को तो अभी भी नींद आ रही थी। Mother say there is a clock inside you which tells you when you when to eat, when to sleep and when to wake up. Neha say oh I better rush now, I don't want to miss the bus. Mother, relax बेटा, today is Sunday. तो नेहा को तो ऐसा लगा कि आज वो जल्दी जल्दी उठ गई थी, लेकिन उस दिन तो संडे था, तो इसलिए वो नेहा उसने बोला ओ कि आज तो संडे है, राइट। तो ये स्टोरी आपको पता चली होगी बच्चों। तो आगे हम उसकी सॉल्यूशन और उसकी एक्सरसाइज देखेंगे पार्ट टू में। तब तक के लिए टेक केयर।